NIOS के स्टूडियो में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर सुनीता सिंह, सहायक आचार्य, शिक्षा संकाय, दिल्ली विश्वविद्यालय, आज आपके समक्ष प्रस्तुत हूँ एक चर्चा का विषय लेकर, जिसका शीर्षक है Bachcho mein Aatma-Sampratyy ka Vikas करना। रोजर्स के अनुसार आत्मन धीरे-धीरे अनुभव के आधार पर प्रासंगिक क्षेत्र का एक भाग विशिष्ट होने लगता है और यह भाग ही आत्मन कहलाता है। देखिए, जब बच्चे छोटे होते हैं, जब पैदा होते हैं, तो वो ज़्यादातर अपनी माँ पर आश्रित होते हैं, माँ के साथ रहते हैं। लेकिन जब धीरे-धीरे हम देखते हैं कि वो चीज़, जैसा कि हमने जीन पियाजे की थ्योरी में भी पढ़ा कि जब उनका संज्ञानात्मक डेवलपमेंट होता है तो वह किसी भी चीज़ को, वस्तु को मुंह में डाल लेते हैं, फेंकने लगते हैं, पटकने लगते हैं। धीरे-धीरे उनको उन वस्तुओं की अनुभूति होती है। और जब वह एक से दो साल की अवस्था में जाते हैं या तीन वर्ष की अवस्था में कह लीजिए, दो से ढाई साल का जो बच्चा धीरे-धीरे जब बोलना सीखता है तो वह किसी भी कार्य में अपनी जो रुचि पैदा करता है, अपने घर, घर के परिवेश, अपने वातावरण में, उसे धीरे-धीरे समझ में आता है कि मैं कुछ हूँ, मैं भी कुछ कर सकता हूँ। और वह किसी भी कार्य को आप कुछ लाने के लिए कहिए तो वह बड़े भाई बहनों से पहले उठ करके दौड़ के जाता है। यानी कहीं ना कहीं उसके अंदर वो स्व का विकास होने लगता है, उस स्व की तरफ वह तेज़ी से बढ़ने लगता है कि यस I am something. और यह स्व जो है उसके अंदर वो दो ढाई साल की अवस्था से जब वह अपनी एक स्वतंत्र अनुभूति, अपनी शक्ति को महसूस करता है, तभी से होने लगता है। अब हमारे सामने ये प्रश्न उठता, उठता है कि कक्षा कक्ष में हम बच्चों के सामने एक अच्छे आत्मसंप्रत्यय का, एक अच्छी सेल्फ एस्टीम का, एक अच्छे सेल्फ कॉन्सेप्ट का डेवलपमेंट कैसे करें। इसमें महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक कार्ल रोजर्स ने आत्मन के व्यक्तित्व सिद्धांत को दिया और उसमें उन्होंने आत्मन को एक बहुत ही महत्वपूर्ण संप्रत्य के रूप में समझाया। रोजर के अनुसार जो मनुष्य का जो सेल्फ होता है उसके दो उपतंत्र होते हैं, सेल्फ कॉन्सेप्ट आत्मसंप्रत्यय और आइडियल सेल्फ। सेल्फ कॉन्सेप्ट उन, उन्होंने भी माना कि जो सेल्फ का विकास है वो शैशवावस्था से ही होने लगता है। जब शिशुओं की, शिशु को अनुभूति का एक अंश अधिक मूर्त रूप में, अधिक मूर्त रूप में पर्सनलाइज होकर के मैं या मुझको की तरफ विशिष्ट होने लगता है तो वही सेल्फ कहलाता है। जब वह मैं या मु-, मैं या मुझे समझने लगता है, जब वो भले और बुरे, अच्छे और बुरे कामों के बीच में अंतर करने लगता है, जब उसे सुखद और दुखद अनुभूति को दोनों सुख और दुख को महसूस करता है। कई बच्चे होते होंगे, आप बचपन में देखेंगे कि वह अच्छा दिखने के लिए, अच्छा बनने के लिए सब बड़े अनुशासित तरीके से बातों को मानते चले जाते हैं। कुछ बच्चे होते हैं जो नहीं मानते हैं। तो सबकी इसी तरीके से इसी ये जो शैशवावस्था से ये जो बाल्यावस्था और किशोरावस्था की तरफ हम बढ़ते हैं तो इसी में हमारे सेल्फ कॉन्सेप्ट का डेवलपमेंट होता जाता है। जब बच्चे को सुखद और दुखद अनुभूतियों में अंतर होता है, जब उसे लगता है कि ऐसा कार्य करने से हम सम्मान प्राप्त करते हैं, ऐसा कार्य नहीं करेंगे तो हमें लोग अपमान की दृष्टि से देखेंगे, जब वह समाज में, परिवार में, घर में स्वयं की एक स्थिति को जानने लगता है, जब वह अपनी पसंद और नापसंद को बताने लगता है, जब उसमें मैं का भाव आता है, तब उसमें धीरे-धीरे Aatma-Sampratyy ka Vikas होने लगता है। तथा किसी भी कसौटी पर रख करके एक, एक क्राइटेरिया निर्मित कर लेता है और उस क्राइटेरिया पर जा कर के अपने इर्द गिर्द अपनी पूरी पहचान को बनाने का प्रयास करता है। और जब वह उस कसौटी और अपनी अनुभूतियों की प्रभावशीलता की परख को शुरू करता है, तभी हम कहते हैं कि ऐसी परिस्थिति में उसके अंदर एक सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप हो रहा है। जब, अ, बच्चे में सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप होता है तो इसी का दूसरा एक संप्रत होता है आइडियल सेल्फ, जिसे हमने लिखा है, जिसे हम बताते हैं आदर्श आत्मन। आदर्श आत्मन एक आइडियल सेल्फ वो सेल्फ होता है जिसको, अ, जिस, जि, जिसको लेकर के, अ, ये कह सकते हैं कि व्यक्ति का जो अपना एक, अ, आइडियल सेल्फ होता है वो एक आदर्श की भांति काम करता है, जबकि जो व्यक्ति का Aatma-Sampratyy होता है वह उसके जैविक आत्मन से, उसके बायोलॉजिकल सेल्फ से अलग होता है। Aatma-Sampratyy की जो विशेषता होती है वह यह है कि यदि किसी का सेल्फ कॉन्सेप्ट एक बार निर्मित हो जाए तो सामान्यतः जल्दी से परिवर्तित नहीं होता है। व्यक्ति का जो सेल्फ कॉन्सेप्ट होता है वो उसके बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट से अलग होता है। देखिए, बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट जैसे हमारा यकृत है, उससे हम परिचित नहीं हैं, लेकिन यदि हमारे यकृत में कोई बीमारी हो जाए तो निश्चित रूप से वो जो यकृत लीवर का बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट, जो जैविक आत्मन है, वो हमारे Aatma-Sampratyy में विलीन हो जाएगा, तब हमारे वो सेल्फ कॉन्सेप्ट में आ जाएगा। अतः Aatma-Sampratyy बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट से भी मिलता है, लेकिन पहले ये बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट अलग होता है, बाद में जब व्यक्ति के आत्मन का अंश बनता है, जब व्यक्ति उससे अवगत होता है, जब व्यक्ति उसकी अनुभूति करता है, तब वह बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट जैविक आत्मन उसके Aatma-Sampratyy का एक भाग बन जाता है। इस प्रकार से हम Aatma-Sampratyy की दो विशेषताओं को पढ़े, चर्चा करते हैं। एक बार वो निर्मित हो जाता है तो पुनः परिवर्तित नहीं होता है और Aatma-Sampratyy जैविक आत्मन से भिन्न होता है।
आदर्श आत्मन क्या है? क्योंकि रोजर ने दो हिस्से बताए, एक एक आत्मसंप्रत्यय और दूसरा आदर्श आत्मन। आदर्श आत्मन वह आत्मन है, यह आत्मन का दूसरा उपतंत्र है, अपने बारे में विकसित की गई एक ऐसी छवि जिसमें, जिसे वो आदर्श मानता है, जैसा वो बनना चाहता है, वह है आइडियल सेल्फ। रोजर्स ने अपने व्यक्तित्व सिद्धांत में आत्म को विकसित करने के लिए वस्तुवादी प्रवृत्ति की आवश्यकता को बताया। अब ये वस्तुवादी प्रवृत्ति क्या है? वस्तुवादी प्रवृत्ति के कुछ गुणों को बताते हुए उन्होंने बताया कि यह एक ऐसी कसौटी है जिस पर रखकर व्यक्ति अपनी अनुभूतियों की परख करता है, अपना मूल्यांकन करता है। अभी हमने कुछ देर पहले बात की थी आदर्श आत्मन की। जो आदर्श आत्मन थी वो एक ऐसी छवि थी जिसको वो आदर्श मानता था और वस्तुवादी प्रवृत्ति उसकी वह कसौटी है जिस पर रखकर वह अपनी अनुभूतियों को मूल्यांकन करता है। तो वस्तुवादी प्रवृत्ति बहुत तरह की आदर्श से उत्पन्न होती है। बहुत तरीके के आदर्श जो अपने माता पिता, अपने घर परिवार सब में समझता है, उसी के द्वारा उसकी वस्तुवादी प्रवृत्ति विकसित होती है। वस्तुवादी प्रवृत्ति के साथ साथ उन्होंने आत्म को विकसित करने के लिए दो प्रकार की आवश्यकताएं बताई। यानी वस्तुवादी प्रवृत्ति बहुत तरीके की आवश्यकताओं को पैदा करती है, लेकिन यह जो इसकी एक्चुअलाइज नीड है, इसमें दो प्रमुख आवश्यकता होती है किसी बालक की, किसी व्यक्ति की, किसी बड़े की। एक है पॉजिटिव रिगार्ड, जिसे हम कहते हैं स्वीकारात्मक सम्मान, और दूसरा है सेल्फ रिगार्ड, जिसे हम कहते हैं आत्मसम्मान। इस प्रकार हमारे जो सेल्फ कॉन्सेप्ट Aatma-Sampratyy में दो चीज़ें होती हैं, एक पॉजिटिव रिगार्ड और एक सेल्फ रिगार्ड। अगर हम स्वीकारात्मक सम्मान की बात करें, पॉजिटिव रिगार्ड, तो यह पुनः दो भागों में विभक्त होता है। एक होता है अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड और दूसरा होता है कंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड। देखिए, पॉजिटिव रिगार्ड, स्वीकारात्मक सम्मान, स्वीकारा, स्वीकारात्मक सम्मान वह सम्मान है जो हमें दूसरों के द्वारा प्राप्त होता है। और यह स्वीकारात्मक सम्मान दो प्रकार का उन्होंने बताया, एक अनकंडीशनल और दूसरा कंडीशनल। अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड व्यक्ति के, बालक के, बच्चों की पर्सनैलिटी के लिए अच्छा होता है, जिसमें बच्चा किसी कंडीशन के तहत अच्छे कार्य नहीं करता, किसी कंडीशन को रख करके उससे हम कोई प्रेम, प्यार, स्नेह नहीं दिखाते हैं, बल्कि हम उससे अनकंडीशनल लव करते हैं। बच्चे के आत्म का विकास करने के लिए हमें उससे अनकंडीशनल सम्मान देना होगा। हम उसको, उसके आत्म को स्वीकार करें। वह अपने आत्म में यह चाहता है कि मैं कुछ हूँ, मेरी निंदा ना की जाए, मुझे एज it is स्वीकार किया जाए। तो अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड है कि हम किसी कंडीशन को रख करके अपने बच्चे से प्रेम स्नेह ना करें। अगर हम ऐसा करके उसकी आदतों को विकसित करते हैं, कंडीशन रख के कि आप ऐसा करेंगे तो मैं आपके लिए ये करूँगी, ऐसा स्नेह करूँगी, इतना प्यार करूँगी, आप ऐसे हो जाएंगे, तो वह एक वह एक कंडीशनल रिगार्ड होगा और कंडीशनल रिगार्ड आपकी पर्सनैलिटी को डिटोरेट करेगा। जब किसी भी व्यक्ति को एक अनकंडीशनल रिगार्ड मिलता जाता है और उसके एक एक सेल्फ एस्टीम का डेवलपमेंट होता जाता है, तब उसमें सेल्फ रिगार्ड उत्पन्न होता है। ये जो सेल्फ रिगार्ड है वो व्यक्ति का अपना स्वयं का सम्मान है, जिसको हम कहते हैं आत्मसम्मान। इस प्रकार जो वस्तुवादी प्रवृत्ति है वह आवश्यकता है, वह दो भागों में विभाजित हो जाती है, स्वीकारात्मक सम्मान और आत्मसम्मान। रोजर्स के अनुसार बच्चे के स्व को स्वीकार करने का अर्थ यह है कि व्यक्ति अपने आप को एक मूल्यवान व्यक्ति, यानी ऐसा व्यक्ति जिसकी निंदा नहीं होती, सम्मान होना चाहिए समझता है। जब बच्चा बड़ा होता है तो अक्सर किशोरावस्था में देख लीजिए या बाल्यावस्था में देख लीजिए या जीन पियाजे ने जिसे आत्मकेंद्रता कही है, जिसमें वह अपने कॉन्सेप्ट को लेकर के रिजिड होता है, तो वह चाहता है कि नहीं, हम भी मूल्यवान व्यक्ति, हम निर्णय कर सकते हैं। तब स्व यानी कि व्यक्ति अपने आप को एक मूल्यवान व्यक्ति समझे। अतः ये समझता है कि उसके मानक दूसरे की अभिव्यक्ति पर निर्भर नहीं करते हैं, बल्कि अपने अनुभवों पर वह आधारित है। इस प्रकार से रोजर्स ने बच्चे के स्व को बताया। Bachcho mein Aatma-Sampratyy ka Vikas कैसे किया जाए, इस पर चर्चा करते हैं। देखिए, हमारी कक्षाओं में व्यक्तिगत भिन्नता होती है, प्रत्येक बच्चे की अपनी व्यक्तिगत रुचि होती है, प्रत्येक बच्चे की अपने पोटेंशियल होते हैं, प्रत्येक बच्चे की अपनी एक एनर्जी होती है, अपनी एक आईक्यू होती है, जिसको लेकर के वो कक्षा में आता है। ऐसी परिस्थिति में हर व्यक्ति का अपना एक आत्मन, अपना एक सेल्फ कॉन्सेप्ट होता है, अपना एक सेल्फ एस्टीम होता है, अपना एक सेल्फ रिस्पेक्ट होता है। इसके साथ शिक्षक कैसे कैसे डील करे कि उसका जो सेल्फ एस्टीम है वो बढ़े, ना कि हीन भावना में बदल जाए। इसके लिए प्रथमतः हमें बच्चे की व्यक्तिगत रुचि का बहुत अधिक ध्यान रखना होगा। बच्चे की रुचियों को जान जानना होगा। आप बच्चे की रुचियों को कैसे जानेंगे, यह भी एक बहुत महत्वपूर्ण पक्ष है। देखिए, बच्चे की रुचियों को जानने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप केवल कक्षा कक्ष में विषय से संबंधित जानकारी देते समय विषय की संबंधित रुचि को जाने। नहीं, बच्चे को कक्षा कक्ष में, बच्चे को विद्यालय के खेल के मैदान में, बच्चे को पुस्तकालय में जाकर के देखना होगा कि वो किस प्रकार की पुस्तकें पढ़ता है, उसे किस प्रकार की पुस्तकों में अधिक रुचि आती है, बच्चों के टीवी के कौन से वो सीरियल है जो उसे देखना पसंद करता है, बच्चा किस खेल में जाकर के सहभागिता करना चाहता है, बच्चे अपने लंच बॉक्स को किस प्रकार से शेयर करते हैं। इस प्रकार से हम उनकी विभिन्न रुचियों को केवल कक्षागत परिस्थिति में नहीं बल्कि कक्षा के से हट कर के जब हम उनकी रुचियों को जानते हैं, उनकी व्यक्तिगत रुचियों को जानते हैं, तब हम उनके व्यक्तिगत अंतर को समझ पाते हैं। और व्यक्तिगत अंतर को भी समझना होगा। व्यक्तिगत अंतर बहुत, जो व्यक्तिगत अंतर इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं, यदि हमने उसे समझ लिया तो हम बच्चे के सेल्फ कॉन्सेप्ट को बढ़ा सकते हैं। सेल्फ व्यक्तिगत अंतर कैसे समझना होगा? जैसे आजकल एक आधुनिक शिक्षा प्रणाली में विद्यालय का रूप एक ऐसा हो गया है जिसमें एक मैच बॉक्स की तरह, मटेरियल की तरह बच्चे तैयार हो रहे हैं। उनके इंडिविजुअल डिफरेंसेस को हम ध्यान नहीं देते हैं। एक बच्चा गणित में अच्छा है, हो सकता है वो HINDI में अच्छा ना हो। एक बच्चे की निष्पत्ति के आधार पर भी व्यक्तिगत अंतर हो सकता है, रुचि के आधार पर व्यक्तिगत अंतर हो सकता है, उसकी उसके खेल की गतिविधियों के आधार पर अंतर हो सकता है, उसके लिंग में अंतर होता है, उसके अपनी पसंद में अंतर होता है। हमें इसको Aatma-Sampratyy को विकसित करने के लिए ध्यान देना होगा। अक्सर हम क्या करते हैं, इंडिविजुअल डिफरेंसेस को मनोवैज्ञानिक रूप से पढ़ तो लेते हैं लेकिन जीवन में नहीं उतारते। हमारे ही अपने घरों में दो चार बच्चे होते हैं, हम उनके बीच में तुलना करते हैं, अरे ये ज़्यादा बोलता है, ये इसको ज़्यादा आता है, ये तो जाकर डिबेट में भाग लेके आया। दूसरे बच्चे को हम वहीं पर उस बच्चे से तुलना करते हुए, उसकी पोटेंशियल को ना देखते हुए उसको वैसा बनाना चाहते हैं। जब हम दो बच्चों के बीच में तुलना करते हैं किसी एक गुण को लेकर के और एक को अच्छा और एक को बुरा कहते हैं, तो उसके अंदर एक अच्छे सेल्फ कॉन्सेप्ट को हम डेवलप नहीं होने देते हैं। एक के अंदर या तो बहुत सुपीरियरिटी आ जाती है, दूसरे के अंदर हीन भावना आ जाती है। ऐसी परिस्थिति में दोनों के ही सेल्फ एस्टीम, दोनों के ही सेल्फ कॉन्सेप्ट में हम स्वयं गलत करने के लिए जिम्मेदार होते हैं। तो एक अभिभावक, एक शिक्षक के रूप में यदि हम छात्रों के व्यक्तिगत अंतर को विभिन्न स्तरों पर समझेंगे तो निश्चित रूप से हम एक अच्छा सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप कर पाएँगे। अगली बात मैं करती हूँ आपसे, मूल्यांकन प्रणाली में बदलाव की आवश्यकता।
जी, आज की परीक्षा, आज की मूल्यांकन प्रणाली में हमने वर्ग की इतनी कैटेगरी डिसाइड कर दी है जिसके आधार पर हमें पता ही नहीं चलता है कि दक्षता किस स्तर पर जाकर के छात्र उस दक्षता को प्राप्त कर भी सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। डर, भय पैदा करने वाली मूल्यांकन प्रणाली जिसको हम कंटिन्यूस कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन तो कह देते हैं, लेकिन प्रत्येक मंडे को हम एक बच्चे को ज़ीरो दे रहे होते हैं। और ज़ीरो जी ज़ीरो जबकि कहा भी गया है कि कोई ऐसा विषय नहीं है जिसमें बच्चे को ज्ञान नहीं आता हो, हम उसे अंक प्रदान करके उसके सेल्फ कॉन्सेप्ट को बढ़ा रहे होते हैं या घटा रहे होते हैं। ऐसी मूल्यांकन प्रणाली जो अंकों पर आधारित है, जो विभिन्न श्रेणियों पर आधारित है, निश्चित रूप से एक अच्छा सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप करने में बाधा के रूप में कार्य करती है। तो हमारे मूल्यांकन प्रणाली में भी बदलाव की आवश्यकता है। और साथ में मैं आपसे कहना चाहूँगी कि Aatma-Sampratyy ka Vikas के लिए एक शिक्षक को नवीन शिक्षण प्रणाली का प्रयोग करना होगा। बहुत सारी नवीन शिक्षण प्रणालियाँ हो सकती हैं जिसके प्रयोग के द्वारा हम इसके सेल्फ कॉन्सेप्ट को डेवलप कर सकते हैं। छात्रों में सेल्फ कॉन्सेप्ट, अपनी एक जिम्मेदारी का, अपनी एक निर्णय लेने की क्षमता का, अपने में नेतृत्व करने की क्षमता का विकास तभी हो सकता है जब हम उसे कोऑपरेटिव टीचिंग लर्निंग मेथड से पढ़ाएँ, जब हम जब हम उसे कंस्ट्रक्टिव टीचिंग मेथड से पढ़ाएँ। ऐसा नहीं है कि आप केवल आ करके उसे एक सूचना प्रदान करने वाले बॉक्स की तरह पढ़ाएँ और उसका सेल्फ कॉन्सेप्ट क्या डेवलप होगा जब वह आपसे एक प्रश्न नहीं कर सकता। आप एक, एक ढर्रे में ट्रेडिशनल तरीके से व्याख्यान करते जाते हैं और बच्चे की आंसर कॉपी चेक करते जाते हैं, ऐसा करके आप सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप नहीं कर सकते। हमें न्यू इनोवेटिव टीचिंग मेथड्स का प्रयोग करके ही हम सेल्फ कॉन्सेप्ट को डेवलप कर सकते हैं। इसके साथ साथ हमें समूह गति विकास का ध्यान रखना होगा। हमें देखना होगा कि हमारी कक्षाओं में कौन से वो बच्चे हैं जो कम बात करते हैं, जो शर्मीले हैं, कौन सा बच्चा है जो हीरो ऑफ the class है, कौन से बच्चे हैं जो ट्रिपलेट्स में रहते हैं। यानी हमें अपनी कक्षा की सोशियोमेट्री को समझ करके हम प्रत्येक बच्चे को अलग से काउंसल कर सकते हैं कि आपको सबसे सहभागिता करनी चाहिए, आपको इस प्रकार से कार्य करना चाहिए जिससे उसका सेल्फ एस्टीम बढ़े। समाज नाटक में भूमिका दे करके आजकल हम देखते हैं कि बच्चों के करिकुलर और को करिकुलर एक्टिविटीज़ में काफ़ी गैप होता है। पूरे समय बच्चे को करिकुलर एक्टिविटीज़ में कंटेंट और करिकुलम में फंसा करके एक बोझ युक्त शिक्षा प्रणाली की बात हो रही है, जबकि हम कहते हैं लर्निंग विदाउट बर्डन।
ऐसी परिस्थिति में यदि हम अपनी कक्षाओं में कंस्ट्रक्टिविस्ट टीचिंग मेथड से कुछ समाज नाटक में उनकी भूमिकाओं को दें तो देखेंगे जब वो किसी रोल को प्ले करते हैं तो वह वैसे ही अनुभूति को अपने साथ लेकर के आते हैं और जब वह रोल प्ले करते समय उस अनुभूति को फील करते हैं तो धीरे-धीरे उनका सेल्फ एस्टीम डेवलप होता है। खेल की भावना के द्वारा, खेल द्वारा हम छात्रों की भावनाओं को उन्मुक्त करके, उनके तनाव को कम करके उनके सेल्फ कॉन्सेप्ट को डेवलप कर सकते हैं। देखिए, हमारे जो कक्षाओं में बच्चे आते हैं तो हम ये देखते हैं कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनमें असुरक्षा की भावना होती है और कुछ बच्चे होते हैं जिनका जो बहुत सुरक्षित तरीके से नेतृत्व की क्षमता रखते हैं। ऐसी ऐसी परिस्थिति में हमें जो असुरक्षित बच्चे हैं, जिनके घर का आ, का माहौल कुछ ऐसा है जिसमें उसमें इनसिक्योरिटी की फीलिंग है, ऐसे बच्चों को हमें खेल के मैदान में ला करके, विभिन्न एक्टिविटी में ला करके, उन्हें प्रोत्साहित करके हम उनके सेल्फ कॉन्सेप्ट को बढ़ा सकते हैं। Aatma-Sampratyy ka Vikas के लिए शिक्षक एक चिकित्सक के रूप में भूमिका को निभाए। चिकित्सक से क्या तात्पर्य है? टीचर एक डॉक्टर कैसे बने, कैसे उसके सेल्फ कॉन्सेप्ट को बच्चे को बढ़ाए? जब भी एक डॉक्टर के पास कोई मरीज जाता है तो वह मरीज के रोग के कारणों में जाते हैं, डायग्नोसिस करते हैं और तब उसको रेमेडियल प्रोवाइड करते हैं। इसी तरीके से टीचर को अपने छात्रों को जब भी उनसे अंतःक्रिया करें तो हंड्रेड परसेंट एक डॉक्टर की तरह उसकी प्रत्येक की गई अनुभूति को, उसकी प्रत्येक बताई गई संवेदना को उस स्तर पर जा कर के समझना होगा जिस तरीके से एक डॉक्टर एक पेशेंट को समझता है, और फिर उसकी काउंसलिंग करनी होगी, उसको समझाना होगा कि आपके अंदर ये जो भावना है, असुरक्षा की भावना है, इसको आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। इस प्रकार से जो Bachcho mein Aatma-Sampratyy के भाव को हम विकसित करना चाहते हैं, उसके लिए हमें ज़रूरी है कि कक्षा के प्रत्येक छात्र को कुछ अच्छे कार्य करने के लिए सौंपें, नेतृत्व संबंधी गुणों का विकास करें। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, जैसे क्लास में मॉनिटरिंग करना, तो हम देखते हैं कि कई बार हम क्या करते हैं कि महीने भर के लिए या हफ्ते भर के लिए रोटेशन की क्रिया के द्वारा हम नेतृत्व संबंधी गुणों को कार्य कार्यों को बच्चों को दें। नेतृत्व को विकसित करने के लिए प्रत्येक बच्चे को वैसे कार्यों को दें। हम अच्छे कार्य की श्रेणी में कुछ चीज़ों को रखते हैं कि ये अनुशासित रहते हैं, ये क्लास को साइलेंट कराते हैं, ये क्लास में एक होमवर्क असाइनमेंट्स को चेक करके लाते हैं, ये बच्चों की मदद करते हैं। ऐसी परिस्थिति में प्रत्येक बच्चे को यदि हम ऐसे कार्य करने का मौका देंगे तो निश्चित रूप से पूरी कक्षा का के बच्चों का सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप होगा।
देखिए, अगली बात यह है कि यदि हम बच्चों के सेल्फ कॉन्सेप्ट को डेवलप करना चाहते हैं तो हमें लोकतंत्रीय वातावरण को अपनाना होगा। यदि हम ऑटोक्रेटिक तरीके से पढ़ाएँ, हम हर जगह कंट्रोल करें, हम हर जगह नियंत्रित करें, तो निश्चित रूप से हम ऐसी परिस्थिति में बच्चों की शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को तो नियंत्रित करके उनके अधिगम को तो कम करते ही हैं, साथ में उनकी सेल्फ एस्टीम को भी कम करते हैं। तो हमारी कक्षाओं में डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट होना चाहिए। कक्षा भवनों में छात्रों को सहकारी कार्यों में लगाएँ, उन्हें कोऑपरेटिव टीचिंग लर्निंग से पढ़ाएँ, उनको ऐसे कार्य दें जो समूह में हो, जो टीम वर्क उनके अंदर पैदा करें, क्योंकि छात्रों को आपस में सामंजस्य करना आना चाहिए, सौहार्द होना चाहिए, एक दूसरे की मदद करने से भी सेल्फ एस्टीम हाई होती है, ताकि छात्रों में समूह के प्रति जिम्मेदारी आए, वफादारी का भाव हो, वे समाज के एक उत्तम नागरिक बन सकें। तो इसलिए हम कहते हैं कि स्कूल क्लासरूम एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है बच्चों की सेल्फ एस्टीम को डेवलप करने के लिए। छात्रों में वैज्ञानिक और तर्क का भाव विकसित करके उसको पूर्वाग्रही ना बनने दें, उसको सत्य की कसौटी पर रखने दें। किसी भी नतीजे को स्वीकार या अस्वीकार करने के लिए वह पूर्वाग्रही ना हो कि किसी ने ऐसा बताया, बल्कि वह स्वयं से निर्णय ले। जब वो स्वयं से निर्णय लेगा तब वो सेल्फ कॉन्सेप्ट को डेवलप कर सकता है। अध्यापक को अधिगम में प्रयोगात्मक शिक्षण विधियों को प्रयोग करना होगा जिससे बच्चों का बच्चों का सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप हो। कुछ नवाचारी शिक्षण विधियों का भी प्रयोग करना होगा, जैसे किसी भी विषय को पढ़ाते समय अगर आप सहसंबंध विधि के द्वारा पढ़ाएंगे तो उसका कॉन्सेप्ट अच्छा होगा। Broad field method, integration method, experiment experiential method, आप बच्चों के अनुभव को अपने बताने दें, तब वो जा कर के उनके सेल्फ कॉन्सेप्ट को मजबूत करते हैं। Bachcho mein Aatma-Sampratyy ka Vikas में कौन-कौन से बाधक तत्व हैं, इसको भी समझना ज़रूरी है। देखिए, गला काट प्रतियोगिता जो आजकल बढ़ती जा रही है, जिसमें हम देखते हैं कि बालक आप कंपटीशन की भावना से एक दूसरे के कॉपरेशन तो हटा दीजिए, कंपटीशन आ गया, जिसमें एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए वो पढ़ रहे हैं, ना कि सीखने के लिए। बालकों को नीचा दिखाना, अभिभावक ही बालकों को नीचा दिखाते हैं, आप ऐसा नहीं कर पाए, आप वैसा नहीं कर पाए। पुरस्कार और अवार्ड के द्वारा हम बच्चों में सफलता के प्रति भ्रामक लगाव पैदा कर देते हैं। ये मिलेगा आपको, ये पुरस्कार मिलेगा, ये अवार्ड मिलेगा, आपको नौकरी के लिए पढ़ना है। नहीं, ऐसी ऐसी शिक्षा व्यवस्था जिसमें हम बच्चों को रेस का हिस्सा समझने लगते हैं, उसमें हम बच्चों के अंदर एक मजबूत आत्मसंप्रत्यय का विकास नहीं कर पाते हैं। बच्चे रेस का हिस्सा नहीं हैं, बच्चे अपनी व्यक्तिगत भिन्नता के साथ, अपने पोटेंशियल के साथ आगे बढ़ेंगे, तभी सेल्फ कॉन्सेप्ट का डेवलपमेंट होगा। बच्चे को उसकी स्ट्रेंथ और उसकी वीकनेस से दूर रखना हो, दूर रखते हैं हम। न बच्चा अपनी स्ट्रेंथ के बारे में जान, जानता है, न अपनी वीकनेस के बारे में, वह अपनी वास्तविकता से परिचित नहीं होता है।
ऐसी ऐसी भ्रामक स्थितियाँ हम पैदा कर देते हैं, इतनी स्पून फीडिंग कर देते हैं कि बच्चा स्वयं के बारे में नहीं जानता। बच्चे को उसकी प्रगति के लिए लगातार हम प्रोत्साहित नहीं करते हैं, बल्कि हतोत्साहित करते हैं। ऐसे हतोत्साहित बच्चे का सेल्फ कॉन्सेप्ट कैसे डेवलप होगा? ये एक बाधा के रूप में कार्य कर रहा है। शिक्षक द्वारा लगातार नकारात्मक पुनर्बलन मिलना, वो शिक्षक जो कि द्रोणाचार्य या ऐसे शिक्षक का नाम हम लें जो कि एक वीर शिक्षकों का निर्माण, छात्रों का निर्माण करते थे, आज वही शिक्षक लगातार दंड, पनिशमेंट, नकारात्मक पुनर्बलन देता है, जिससे कि बच्चे का सेल्फ एस्टीम बढ़ने की बजाय हीन भावना से ग्रसित हो जाता है। ऐसे इसलिए कक्षा में, कक्षागत परिस्थितियों में कभी भी सकारात्मक पुनर्बलन दें। सफलता को अंकों के आधार पर आंकने से बचें। ऐसा करेंगे तो हम बच्चों के आत्मसम्मान के साथ खेलते हैं। बच्चों को आवश्यकता से अधिक गृह कार्य, संज्ञानात्मक कार्य Aatma-Sampratyy ka Vikas में बाधक हो जाते हैं। बच्चों में निष्पत्ति के आधार पर तुलना करते हैं। स्वास्थ्य, पारिवारिक वातावरण स्वस्थ नहीं होता है, माता-पिता के बीच में झगड़े होते रहते हैं और वह झगड़े वो कहते हैं कि हम सामने नहीं करते। आप सामने नहीं करते, लेकिन आपके घर में हुए वो झगड़े की वाइब्रेशन उन बच्चों को कैच होती है। एकल परिवार व्यवस्था बच्चों की स्वतंत्रता के अनुशासन के नाम पर रोक देते हैं, स्पून फीडिंग कर देते हैं। ओवर केयरिंग, ओवर केयरिंग से Bachcho mein Aatma-Sampratyy विकसित नहीं होता। बच्चों को साथी समूह के बीच में न जाने देने से अक्सर देखते हैं हम माता-पिता क्या करते हैं कि नहीं तुम घर में खेलो, आप सर्वोकेसी में खेलो, अपने उम्र के बच्चों के साथ नहीं खेलो। अगर आप सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप करना चाहते हैं तो निश्चित तौर पे आपको बच्चों को उनकी सह उम्र के बच्चों के साथ खेलने देना होगा। आगे हम बात करते हैं कि विद्यालय के Aatma-Sampratyy विकास में क्या भूमिका है। बच्चों के जीवन के अनुभवों को कक्षागत परिस्थितियों में प्रो-, प्रोत्साहित किया जाए। इस प्रकार विद्यालय में लोकतांत्रिक, समावेशी, सपोर्टिव, नेचुरल एटीट्यूड यदि टीचर्स रखते हैं तो निश्चित रूप से बच्चों का सेल्फ कॉन्सेप्ट अच्छा होता है। पाठ्येतर क्रियाओं को बराबर महत्व दिया जाए। विद्यालय की समय सारणी में उनकी व्यक्तिगत भिन्नता के अनुसार रुचि अनुरूप क्रियाओं को स्थान दिया जाए। खेल में प्रतियोगिता भावना को बढ़ाया जाए। सकारात्मक प्रतिस्पर्धा को विकसित किया जाए। सतत व्यापक मूल्यांकन प्रविधि को अपनाया जाए। स्व विकास हेतु स्वतंत्रता, भयमुक्त वातावरण, क्रियाएं, प्रयोग और खोज आवश्यक है। साथ में हम कहेंगे कि वैज्ञानिक सोच, काल्पनिक चिंतन, तर्क भाव को बढ़ाते हुए यदि विद्यालय में कविता लेखन, वाद विवाद, सृजनात्मक लेखन ऐसे विभिन्न प्रकार के कार्य करवाएँ और बच्चों को आज़ादी दें, स्वतंत्रता दें, तो निश्चित रूप से एक अच्छा सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप होगा। धन्यवाद।